दुनिया के कई देशों में कोरोना संक्रमण की दूसरी वेव का कहर देखा जा रहा है, जिसे देखते हुए प्रदेश में भी कोरोना की दूसरी वेव आने की आशंका बढ़ गई है। पूर्व में पॉजिटिव होकर स्वस्थ हो चुके लोगों को फिर से कोरोना होने की संभावना स्वास्थ्य विभाग ने जताई है, जिसे लेकर स्वास्थ्य विभाग ने लोगों को सावधानी बरतने की हिदायत दी है। देखें ये रिपोर्ट। मध्य प्रदेश में बीते माह कोरोना संक्रमण की दर में लगातार गिरावट आ रही थी, मगर ठंड की दस्तक और त्योहारी सीजन के बाद कोरोना संक्रमण के मामलों में बढ़ोतरी हो रही है। पिछले पाँच दिनों की बात की जाए तो भोपाल, इंदौर सहित प्रदेश के अन्य जिलों में कोरोना संक्रमित के आंकड़ों में तेजी आई है। हालाँकि एम्स के डायरेक्टर द्वारा चेतावनी भी दी गई थी कि ठंड के साथ ही कोरोना की दूसरी वेव देखने को मिल सकती है। इधर स्वास्थ्य विभाग भी मान रहा है कि बढ़ती ठंड के साथ ही कोरोना संक्रमण भी बढ़ेगा। नोडल अधिकारी की माने तो ऐसे मरीज जो पहले कोरोना संक्रमण से ग्रसित होकर स्वस्थ हो चुके हैं, उनकी एंटीबॉडी भी अब कम हो चुकी है। इसके चलते उनके फिर से कोरोना संक्रमित होने की संभावना है।
देखिए, सेकंड वेव है या नहीं है ये कहना, पूर्वानुमान लगाना जिला स्तर पर बताना पॉसिबल नहीं है। बेसिकली ये प्रदेश स्तर से भी इस चीज़ की घोषणा होती है और साथ ही आईसीएमआर भी इन चीज़ों पर नज़र बनाए रखता है। अभी की परिप्रेक्ष्य में यदि हम बात करें तो निश्चित ही कुछ दिनों से अपना जो पॉजिटिविटी रेट है वो बढ़ा है और ये रेट पूरे देश में देखने को मिल रहा है। जैसे जैसे ठंड बढ़ रही है और चूँकि त्योहारों का मौसम था, त्योहारों में भी काफ़ी ज़्यादा लोगों के बीच में मेल जोल की स्थितियाँ पैदा हुई हैं और अदर अदर रीजंस भी ऐसे हैं कि लोगों में भी थोड़ी सी जागरूकता और थोड़ी लापरवाही भी बढ़ी है और इन सब चीज़ों को देखते हुए थोड़ा सा पॉजिटिविटी रेट बढ़ा है, लेकिन प्रशासन पूरी तरह से तैयार है आगे आने वाली परिस्थितियों से निपटने के लिए। हमारे पास पर्याप्त मात्रा में बेड्स की भी कैपेसिटी उपलब्ध है और जैसी भी स्थितियाँ होंगी हम लोग उसको कवर अप कर लेंगे। जो डायरेक्टर है उनके द्वारा भी ये अलर्ट किया गया था कि यहाँ अभी सेकंड वेव या यूँ बोले कि काफ़ी ज़्यादा अभी वापस से पॉजिटिव मरीजों की संख्या बढ़ रही है। उसका दो तीन रीज़न ये भी है कि हर्ड इम्यूनिटी यदि जिन मरीजों को पहले हो चुका है उनमें भी काफ़ी समय हो चुका है और कई मरीजों की एंटीबॉडी लेवल भी कम होने के बताए आशंका है उसमें। इस तरह से हम ये मान सकते हैं कि अब जो मरीज पहले भी संक्रमित हो सकते हैं, हो, हुए थे, वो मरीज भी वापस ही उतनी ही मात्रा में संक्रमित हो सकते हैं जितना कि एक नॉर्मल इंसान हो सकता है। तो कहीं ना कहीं यह भी एक रीज़न है पॉजिटिविटी के बढ़ने का। देखिए, ये पूरा का पूरा आदमी के इम्यूनिटी के ऊपर डिपेंड करता है। इम्यूनिटी जो है, हर आदमी में इम्यूनिटी का लेवल अलग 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 होता है और इस तरह से हर्ड इम्यूनिटी का जो लेवल है इस इस बीमारी में लगभग तीन से छः महीने तक के मरीज की अवस्था और उसकी स्वास्थ्य के अनुरूप रहता है। और जैसा कि आप देख ही रहे हैं कि मार्च से हम सब लगे हुए हैं इन सब चीज़ों में और कहीं ना कहीं मार्च में जो पेशेंट यदि पॉजिटिव हुआ हो, तो उसका भी हर्ड इम्यूनिटी का जो लेवल है अब तक के जाकर के डाउन हो चुका होगा, तो वह भी उतना ही संक्रमित होने के आसार उसके उतने ही हैं जितने एक नए मरीज के हैं। देखिए, पोस्ट कोविड मरीजों के लिए जो भी उनको श्वसन तंत्र से संबंधित जो बीमारियां हैं वो ज़्यादा देखने को आ रही हैं। उनमें फाइब्रोसिस, लंग के फाइब्रोसिस के कारण कई बार उनकी जो टाइडल वॉल्यूम है उसकी भी कैपेसिटी कम होती जा रही है। इस तरह से मरीजों को देखने के लिए आदरणीय कमिश्नर साहब के द्वारा एम वाई एस हॉस्पिटल में एक स्पेशल ओ पी डी भी रन कराई जा रही है, जहां मरीज अपना स्वास्थ्य लाभ वहां जाकर के भी ले सकता है।
कुल मिलाकर कोरोना संक्रमण को देखते हुए स्वास्थ्य विभाग ने सभी को सावधान रहने के साथ ही मास्क लगाने और सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करने की भी अपील की है। Bureau report, MP news, Indore.